है है लो है है लो है है आज हम समोसे का आलू का मटेरियल बनाने प्राइब हुआ है समोसे का आलू का मटेरियल जिसको देखना हो जुटते जाएं लाइप पर कमेंस करते जाएं शेयर करते जाएं फोलो करते जाएं लाइप पिकरें है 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 अचानक मेमान घर में आ जाते हैं या घर में बच्चे बोलते हैं जैसे भी कुछ होता है तो लगता है कि हम इसको आलू वाले ठंडा करी बहुत टाइम लगीगा यह सोच के हम नहीं काम नहीं करते हैं तो मैं इसका बर्या सॉलिशन बतारू आँए कोई भी बर्तर में पानी ले दीजिए गरम गरम आलूस में डाल दीजिए अब आपने इसमें आलू डाल दिया और आपका आलू चलकाई तब से उतार जाएगा आपको कोई टेंचन वाली बात नहीं देगी और इस तो पहले आलू तो और चक्नी है यह हमेशा दोदो बिन तक का दला पाड़ा ने रचे गरमी क्योंकि कभी भी गरमें इनकी जबुन पड़ती है अब हमने गेज रख चालू कर दिया अब हम इसमें डालेंगे एक चमाचिता भी डालेंगे ज्यादा नहीं ज्यादा आप सकते हैं कि नहीं ज्यादा नहीं ज्यादा ओली ओली हो जाता है मसाला हींट डानेंगे यह डाइजेशन को बहुत सई करता हूँ तो आप भी जरू डानेंगे यह भी बहुत जरूरी है यह भी डाइजेशन के लिए है कि यह जीरा आप इसी कई आप पनाठा भी बना सकते हैं इसी कई आप आलू बबरे बटाटा बढ़ा जो भी बोलते हैं श्को बना सकते हैं कि इसमें जाएगा हैं हम दानेंगे लाल मिंच पाउडर में में पिरस रहे हैं मुझान स्प़ाइब और कि यह कि नहीं नुक्सान नहीं धरनी कि दानीं था दान के लाण लेयों पाउडर प अपacağım गर्मसाला, इसका इसका कलर आएगा, आप चाहे कर सके प्यार भी डाल सकते हैं, चांकू से इसका कर सकते हैं, चांकू से भी कर सकते हैं, और हाथ से भी इसको कट कर सकते हैं, तब आप इसमें, दनिया, मिट्की, अब हम इसका पराथा बनाएंगे, प्रंजा करेंगे, आथा गूलेंगे, नमक डालेंगे, अब हम इसका आता भूलेंगे, अब हम गेस बन कर देंगे, क्योंकि इसको ज्यादा गेस बन नहीं रखना है, इसमें गी भी नहीं डालेंगे, ज्यादा, अब आप इसके चाह समोसे बनाएं, चाह पराथा बनाएं, चाह आलू बड़ा बनाएं, ठंडा करके, अब हम इसका पराथा जब बनाते हैं, तो इसका आता तोड़ा गीला गूल देंगे न, तो पराथा बहुत अच्छा बनता है, फटेगा नहीं, और आता सूखा होगा तो आपका पराथा खटता रहेगा, और समोसे के लिए मैदा गून देंगे, मैदा गून के मैदे में हम डालेंगे गी, नमद, आजवाइन, और आता गून लेंगे, समोसे का आता सकत गूनते हैं, और कचोरी का आता गीला करते हैं, अब हमारा ये मटेलियन तयार है, इसमें हींद की अपनी खश्बू आ लिए, दनिया की खश्बू आ लिए, अब आप इसको नास्ते में जो भी बनाना चाहें, इसका ब्रेड डोल भी बना सकते हैं, अगर आप पराथा खा रहे हैं, तो शाष के साथ खाएं, तो आपको बहुत मज़ा आएगा, सुबह का न आपको कैसा लगा, इसको ज्यादा पीखा करना हो, तो आपने असाब से इसको कंग ज्यादा कर सकते हैं, घर में बच्चे और गर के लोग कोई पीखा खाना पसंद करता है, कोई ज्यादा मिर्ची हाना है, तो हम उसको उस तरह से बना सकती हैं, वीडियो कैसा में लगा, लाइक करें, शेयर करें, फोलो करें, जैंने वाद,